नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे कि हम अपने curriculum vitae या फिर CV या फिर रिज्यूम पे अपना फ़ोटो कैसे पेस्ट पेस्ट करें, क्योंकि बहुत सारे रिज्यूम्स में ज़रूरत होती है और हम अपने रिज्यूम को अच्छा प्रोफेशनल लुक देने के लिए भी क्या करते हैं, फ़ोटो को ऐड करते हैं। ठीक है, तो वही अभी हम लोग देखेंगे कि हम लोग अपने रिज्यूम पे फ़ोटो ईज़िली कैसे ऐड कर सकते हैं। क्लियर? तो उसके लिए सबसे पहले हम लोग अपने रिज्यूम और अपने फ़ोटो को एक जगह पे रख लें, क्योंकि सर्च करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत ना हो। ठीक है, तो जैसे हमने क्या किया कि अपने रिज्यूम और अपने फ़ोटो दोनों को डेस्कटॉप पे रख लिया। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं रिज्यूम को ओपन करते हैं। तो रिज्यूम हमारा ओपन हो गया है। हमें करना क्या है कि हम अपने फ़ोटो को कुछ इस जगह पे पेस्ट करेंगे। ठीक है, तो जिससे क्या होगा कि बहुत अच्छा देखने में लगेगा हमारा रिज्यूम। ठीक है, तो सबसे पहले हमको करना क्या है कि अपने जो कर्सर है उसको रिज्यूम, यहाँ पे ऊपर जो भी हेडिंग आपने दिया है, रिज्यूम दिया है या फिर curriculum vitae दिया है, उसके सामने अपने कर्सर को रख लेना है। ठीक है, और फिर हमको चलना है अपना फ़ोटो सेलेक्ट करना है। ठीक है, अब फ़ोटो सेलेक्ट करने के लिए सबसे पहले हम चलेंगे, या इंसर्ट टैब दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। ठीक है, इंसर्ट टैब पे क्लिक करने के बाद हमें आना है, ये पिक्चर का ऑप्शन दिख रहा है या पिक्चर टैब दिख रहा है, यहाँ से अपने पिक्चर को सेलेक्ट करना है। ठीक है, तो हम इस पर सिंपली क्लिक कर देते हैं। अब आते हैं जहाँ भी हम अपना फ़ोटो रखे हुए हैं। ठीक है, तो उसके लिए हम चलेंगे अपने डेस्कटॉप पे। डेस्कटॉप पे हमने अपना फ़ोटो सेव करके रखा है, तो डेस्कटॉप को ओपन कर लेते हैं। ठीक है, अब डेस्कटॉप पे पहुंचने के बाद अपने फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेंगे। फ़ोटो हमने सेलेक्ट कर लिया है। अब हमें करना क्या है कि इस फ़ोटो को नॉर्मल साइज़ बना लेना है। सिंपली क्या करना है, हमको कॉर्नर पे अपने कर्सर को रखना है और उसको ड्रैग करके स्मॉल करना है। ठीक है, चाहे जिधर की तरफ से आप ड्रैग कर लें वो स्मॉल हो जाएगा। तो हम इसको नॉर्मल पासपोर्ट साइज़ बना लेते हैं पहले। ठीक है, अब ये फ़ोटो हमारा पासपोर्ट साइज़ बन गया। करना क्या है कि हमें अब फिर से फ़ोटो पे क्लिक कर लेना है। फ़ोटो पे जब क्लिक कर लेंगे तो यहाँ हमें अपना ये फॉर्मेट टैब दिखेगा। ठीक है, अब फॉर्मेट टैब जब दिखेगा तभी हमारा जो नेक्स्ट प्रोसेस है वो स्टार्ट होगा। जैसे आप फ़ोटो से बाहर क्लिक कर लिए तो ये फॉर्मेट टैब देखो हट जा रहा। ठीक है, तो उसके लिए ज़रूरी हमें क्या करना है कि फ़ोटो पे क्लिक करके रखना, क्योंकि हमें अपने फ़ोटो को ही फॉर्मेट करना है। फॉर्मेट करना मतलब कि इसको अरेंज करना है। ठीक है, अब फॉर्मेट टैब पे क्लिक करने के बाद क्या होगा कि ये टेक्स्ट रैपिंग का ऑप्शन दिख रहा है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, इस ट्रस्ट टेक्स्ट रैपिंग पे क्लिक करेंगे, ठीक है। अब टेक्स्ट रैपिंग पे क्लिक करने के बाद बहुत सारे ऑप्शंस दिख रहे हैं। हमें करना क्या है कि अपने फ़ोटो को इस टेक्स्ट के सामने लेके आना कुछ यहाँ पे, ठीक है। तो हम इसमें से simply in front of text को सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। अब देखो ये सिलेक्ट करने के बाद टेक्स्ट के सामने हमारा फ़ोटो आ गया। अब इसको हम ड्रैग करके जहाँ भी चाहें वहाँ लेके जा सकते हैं, क्लियर। तो अब इसके लिए हम क्या करेंगे, फ़ोटो को अपने ड्रैग करके अपने पोजीशन जहाँ भी रखना है वहाँ पे लेके पहुँच जाएंगे। अब उसके बाद और हम अभी देखो फ़ोटो बड़ा है, इसको और छोटा कर लेते हैं, ठीक है। अब ये सही तरीके से हमारा फ़ोटो प्लेस हो गया है, ठीक है। ध्यान रखना है कि इस रिज्यूम के नीचे भी रहे और बस इतना जो भी ये टेक्स्ट हमारा लिखा हुआ है इसके सामने रहना चाहिए, ठीक है। तो थो, थोड़ा सा हमारा ये फ़ोटो बड़ा दिख रहा है, इसको और हम छोटा कर लेते हैं, ठीक है। अब ये सही तरीके का बन गया, ठीक है। अब इसको नॉर्मली यहाँ पे पेस्ट कर देना है या छोड़ देना है, ठीक है। अब हमको करना क्या है कि नया जो हमारा रिज्यूम है उसको सेव करना है। अब उसको सेव करने के लिए सिंपली हम लोग ये जो एम एस ऑफिस का टैब दिख रहा है, बटन दिख रहा है, ऑफिस बटन, इस पर क्लिक करना है, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद हमें आना है सेव एज पे। अब सेव एज क्यों करेंगे, क्योंकि हम क्या चाहते हैं कि हमारा जो नया रिज्यूम है वो अलग से सेव हो जाए, पुराना वाला भी रहे, क्योंकि कभी ज़रूरत पड़े हमें एडिट करना हो या कोई दूसरा फ़ोटो लगाना हो तो हम उस पर दोबारा लगा सकें, ठीक है। तो उसके लिए सेव एज करेंगे। सेव एज के बाद हम लोग वर्ड डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लेंगे। वर्ड डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करने के बाद क्या करेंगे कि जो हमारा ये रिज्यूम है, रिज्यूम विद फ़ोटो नेम लिख देते हैं, क्योंकि यहाँ से ही क्लियर रहे कि हाँ हमारा ये फ़ोटो वाला रिज्यूम है, और सिंपली फिर इसको सेव कर देना है, ठीक है। इस तरीके से ये सेव हो गया। यहाँ से इसको क्लोज़ कर लेंगे विंडो को। अब आते हैं अपना, देखते हैं कहाँ पे हमारा है वो जो हमने सेव किया। तो ये रिज्यूम विद फ़ोटो दिख रहा है, इसको ओपन करेंगे। इसको ओपन करने के बाद यहाँ देख सकते हैं कि हमारा जो फ़ोटो है वो सही तरीके से पेस्ट हो गया है। अब आप जाके इसका पीडीएफ निकाल सकते हैं, प्रिंट निकाल सकते हैं, क्लियर। तो इस तरीके से हमने देख लिया कि जो हमारा फ़ोटो है उसको हम बड़ी आसानी से क्या करते हैं कि पेस्ट कर लेते हैं अपने रिज्यूम पे, ठीक है। तो अगर आप लोगों को कंटेंट अच्छा लग रहा तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे हम इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को हम इसी तरीके के कंटेंट प्रोवाइड करते रहेंगे, ठीक है। तो बाकी फिर मिलते हैं हम लोग दूसरे वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में। धन्यवाद।